अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Zaeem Younas है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की video के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं everyday science से रिलेटेड 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs जो कि डिफरेंट कॉम्पिटिटिव exams के पास पेपर से ले गए हैं। क्योंकि आप जानते हैं कि जितने भी वन पेपर MCQ के पेपर्स होते हैं उन सब में जो है everyday science का पोर्शन लाजमी होता है। इसके क्वेश्चन जो हैं वो रेंज कर सकते हैं 10 से 20 तक क्वेश्चन आ सकते हैं everyday science के। तो आज की video के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs। तो आपसे मैं रिक्वेस्ट ये करना चाहूँगा कि आपने जो है ये जो आपके पास 7 या 8 या 10 मिनट की video होगी, आपने इसको पूरा देखना है और आपको कोई सजेशन या फीडबैक हो तो आपने कमेंट्स में लाजमी बताना है। और ये आपके जो टाइम है ये इंशाल्लाह आपको प्रोडक्टिव साबित होगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की video क्वेश्चन नंबर 1 के साथ। तो क्वेश्चन नंबर 1 हमारे पास है the shortest smallest bone in human body. Human body की जो सबसे स्मॉलेस्ट बोन है वो कौन सी है? तो इसका आंसर हमारे पास है स्टेप्स। तो आपने याद रखना है the shortest and smallest bone in human body is stapes. Next question हमारे पास है the longest bone in human body. इंसानी जिस्म के अंदर जो सबसे बड़ी बोन है वो कौन सी है? तो इसका आंसर हमारे पास है फीमर। ये जो फीमर बोन होती है ये हमारी टांग के अंदर होती है, ये सबसे बड़ी होती है। जबकि अल्ना और टिबिया जो है, ह्यूमरस जो है, ये ह्यूमरस जो है वो हमारे बाजू की बोन होती है। अल्ना और टिबिया जो है ये हमारे बाजू में भी होती है और हमारी लेग्स में भी होती है। लेकिन आपने याद रखना है कि जो लॉन्गेस्ट बोन है ह्यूमन बॉडी की वो है फीमर और जो स्मॉलेस्ट है वो है स्टेप्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है which of the following cells are colourless. आपके सामने चार डिफरेंट टाइप के सेल्स दिए गए हैं, आपने बताना है कि इनमें से कलरलेस कौन से हैं। तो इसका आंसर हमारे पास है white blood cells. White blood cells जो हैं ये कलरलेस सेल्स होते हैं। इसी तरह रेड ब्लड सेल्स जो हैं, मोनोसाइट्स जो हैं, प्लेटलेट्स जो हैं, ये भी ब्लड सेल्स की टाइप्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है which among the following is the correct sequence of the various layers of the atmosphere from the earth surface. आपने, आपके पास डिफरेंट ऑप्शन दिए गए, आपने करेक्ट सीक्वेंस बताना है डिफरेंट लेयर्स का जो कि अर्थ की हैं। तो इसका आंसर हमारे पास है सी, यानी कि सबसे नीचे जो है लेयर वो होती है ट्रोपोस्फेयर, उससे ऊपर होती है स्ट्रेटोस्फेयर, उससे ऊपर होती है मीजोस्फेयर और फिर आती है आइनोस्फेयर। तो आपने ये सीक्वेंस याद रखना है TSMI। आप इसको शॉर्ट वर्ड भी अपने पास डायरी में नोट्स कर सकते हैं, TSMI। इस तरह से आपको सीक्वेंस कभी भूलेगा नहीं, troposphere, stratosphere, mesosphere and ionosphere. Next question हमारे पास है how many teeth are there in human mouth. इंसानी जो मुंह है या ह्यूमन माउथ जो है उसके अंदर कितने टीथ होते हैं? तो इसका आंसर हमारे पास है 32। तो आपने याद रखना है कि there are 32 teeth in human mouth. Next question हमारे पास है sunlight is a great source of. Sunlight जो है वो कौन से विटामिन का ग्रेट सोर्स है? तो इसका आंसर हमारे पास है विटामिन डी। तो आपने याद रखना है कि sunlight is a great source of vitamin D. Next question हमारे पास है the study of cancer is called. आपने इस क्वेश्चन के अंदर बताना है कि स्टडी ऑफ कैंसर को क्या कहा जाता है। तो इसका आंसर हमारे पास है ऑन्कोलॉजी। तो आपने याद रखना है कि study of cancer is called as oncology. और आपके पास जो डिफरेंट चीजें शो की गई हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। इसी तरह आपको ये पता चल गया कि ऑन्कोलॉजी कहते हैं स्टडी ऑफ कैंसर को, जोलॉजी कहते हैं हम स्टडी ऑफ एनिमल्स को। अगर हम एनिमल्स की स्टडी की बात करें तो उसको हम कहेंगे जोलॉजी। इकोलॉजी कहते हैं study of organisms and how they interact with the environment.
around them. ठीक है, यानी कि ऑर्गेनिजम्स हैं और उनका जो इंटरेक्शन है एनवायरनमेंट के साथ, इसकी स्टडी को कहते हैं इकोलॉजी। और ऑन्कोलॉजी आपको पता चल गया कि स्टडी ऑफ कैंसर को कहते हैं, और जोलॉजी आपको पता चल गया कि स्टडी ऑफ एनिमल्स को कहते हैं। जोलॉजी के साथ एक और भी अक्सर जो है वो ब्रांच होती है बायोलॉजी की, उसको हम कहते हैं बॉटनी। अगर हम बात करेंगे स्टडी ऑफ प्लांट्स की तो उसको हम कहते हैं बॉटनी, और अगर स्टडी ऑफ एनिमल्स की बात करेंगे तो उसको हम क्या कहेंगे, जोलॉजी। इसी तरह जीनोमिक जो है, ये जीनोमिक का मतलब होता है विरासत से ये रिलेटेड है, ठीक है, जो हमारी जीन्स वगैरह होती हैं। तो जीनोमिक्स जो बेसिकली स्टडी होती है जेनेटिक और epigenetic sequence information of organisms, यानी कि जितने भी हमारे जो हम कहते हैं कि ये चीज़ उसको विरासत में मिली है, इसका आइज का कलर ऐसा है, तो ये सारी जो स्टडी है इसको हम जीनोमिक्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, in the manufacture of banaspati ghee the gas used in. जब बनास्पति घी की मैन्युफैक्चरेशन होती है, मैन्युफैक्चरिंग होती है, तो उसके अंदर कौन सी गैस यूज होती है, तो इसका आंसर हमारे पास है हाइड्रोजन। तो आपने याद रखना है कि in the manufacture of banaspati ghee the gas जो यूज होती है उसको कहते हैं, जो गैस यानी कि यूज होती है वो हाइड्रोजन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, which is use for measuring velocity. आपके पास चार तरह के मीटर दिए गए हैं, आपके माइंड में क्या आ रहा है कि अगर हम, हमने वेलोसिटी को मेजर करना है तो हम कौन सा जो है वो मीटर यूज करेंगे, तो इसका आंसर हमारे पास है स्पीडोमीटर। तो यहाँ से हमें पता चल गया कि अगर हमने वेलोसिटी को मेजर करना है तो हम जो है मीटर जो यूज करेंगे वो होगा स्पीडोमीटर। उसके बाद हमारे पास अनीमोमीटर है, ठीक है, अनीमोमीटर है, और हमारे पास है ओडोमीटर और हाइग्रोमीटर है। अब हम देखते हैं कि अनीमोमीटर किस लिए यूज होता है। अनीमोमीटर यूज होता है जो कि स्पीड और डायरेक्शन को मेजर करने के लिए ये डिवाइस होती है अनीमोमीटर। अक्सर आपने देखा होगा कि वेदर स्टेशंस के अंदर ना ये इंस्ट्रूमेंट लगाया होता है। तो बेसिकली अनीमोमीटर का मकसद होता है कि विंड स्पीड यानी कि जो हवा की स्पीड है और उसकी जो डायरेक्शन है उसको मेजर करना। इसी तरह हमारे पास जो है ओडोमीटर होता है। ओडोमीटर जो है वो किस लिए यूज होता है, आपके माइंड में अगर कुछ आ रहा है तो आप जो है अपने पास नोट डाउन कर सकते हैं। तो ओडोमीटर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि डिस्टेंस, जो कि व्हील्ड व्हीकल जो होती है उसके थ्रू जो होता है, व्हील्ड व्हीकल से अगर ट्रेवल करें डिस्टेंस, तो उसको मेजर करने के लिए जो हम इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं उसको हम कहते हैं ओडोमीटर। यानी कि बेसिकली ये एक ऐसा टूल है that shows the distance travelled by the corresponding car. और इसी तरह हाइग्रोमीटर है। हाइग्रोमीटर जो है ये भी बहुत ही ज़्यादा यूज होता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि हाइग्रोमीटर यूज किस लिए करते हैं। ये बेसिकली जो एक इंस्ट्रूमेंट है जो कि ह्यूमिडिटी, जो एटमॉस्फेयर के अंदर वाटर वेपर्स होते हैं या जो नमी होती है सिंपल, तो उसको मेजर करने के लिए यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, which gas is used in the preparation of soft drink. Soft drink की प्रिपरेशन में जो कौन सी गैस यूज होती है, तो इसका आंसर हमारे पास है कार्बन डाइऑक्साइड। तो आपने याद रखना है कि carbon dioxide is used in the preparation of soft drinks. Next question हमारे पास है, What does TCM stands for in the medical terms? TCM जो है उसकी क्या एब्रीवेशन है, क्या किस किसके वो स्टैंड करती है, यानी कि किस चीज़ की वो एब्रीवेशन है टीसीएम मेडिकल टर्म्स के अंदर। तो इसका आंसर हमारे पास है ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन। हालांकि टेट्राकार्बन मोनोऑक्साइड जो है telecommunication management, techno circle module, ये भी डिफरेंट जो है इंडस्ट्रीज के अंदर यूज होते हैं, लेकिन if we talk about the medical terms तो TCM stand for traditional Chinese medicine. Next question हमारे पास है what is the least conductor of electricity among the following. आप सारे कंडक्टर हैं इलेक्ट्रिसिटी के, लेकिन इसमें से कौन सा लीस्ट कंडक्टर है? तो इसका आंसर हमारे पास है वुड। कंडक्शन आपको पता है इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्शन एक ऐसा प्रोसेस है कि हम इसके अंदर मेजर कर सकते हैं कि कितनी इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकती है। तो वुड जो है उससे बहुत ही कम जो है वो इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकती है, इस वजह से उसको हम कहेंगे लीस्ट कंडक्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है sunlight is composed of. Sunlight के अंदर कितने कलर्स होते हैं? तो इसका आंसर हमारे पास है सेवन कलर्स। तो आपने याद रखना है कि sunlight is composed of seven colours. Next question हमारे पास है करंट स्टेज ऑफ स्टार्स, अभी जो करंट स्टेज है सूरज की वो क्या है? तो इसका आंसर हमारे पास है येलो ड्वार्फ। तो अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि करंट स्टेज जो है सन की वो क्या है, तो वो है येलो ड्वार्फ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है blood which heart pumps to lungs. Blood जो कि हार्ट से लंग्स की तरफ जाता है वो कौन सा ब्लड होता है? डीऑक्सीजनेटेड होता है, लिम्फ फ्लूइड होता है, एट्रियल ब्लड होता है या ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है? तो इसका आंसर हमारे पास है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो आपने हमेशा याद रखना कि ब्लड जो हार्ट से पंप होकर लंग्स की तरफ जाता है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है the scientific study of teeth is called. Scientific study of teeth को हम क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हमारे पास है ओडोंटोलॉजी। तो आपने याद रखना है the scientific study of teeth is called odontology. Ornithology, orthoepy और पेडागोजी आपने मुझे कमेंट में बताना है, ये आपकी एक तरह की असाइनमेंट है अगर आप इन वीडियोस को सीरियस ले रहे हैं तो। What sub class of neutron star is known for its extremely high magnetic field? कौन सी सब क्लास है न्यूट्रॉन स्टार की जो कि अपने एक्सट्रीमली हाई मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जानी जाती है? तो इसका आंसर हमारे पास है मैग्नेटार। तो मैग्नेटार एक ऐसी सब क्लास है न्यूट्रॉन स्टार की जो कि अपने हाईली मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है when our sun reaches the end of its red giant phase it will turn into, जब हमारा सूरज जो है वो अपने रेड जायंट फेज को एंड के एंड तक पहुंच जाएगा तो तब वो इस किसके अंदर टर्न हो जाएगा? तो इसका आंसर हमारे पास है वाइट ड्वार्फ। तो आपने ये चीज याद रखनी कि when our sun reaches the end of its red giant phase it will turn into a white dwarf. Next question हमारे पास है insulin drug was discovered by. Insulin जो ड्रग है ये किसने डिस्कवर्ड की? तो इसका आंसर हमारे पास है सर फ्रेडरिक ग्रांट बेंटिंग, या आप सिंपली याद रख सकते हैं सर फ्रेडरिक। तो इंसुलिन जो ड्रग है वो सर फ्रेडरिक ने डिस्कवर्ड की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है most drugs are excreted through. ज्यादातर ड्रग्स जो है वो किसके थ्रू एक्सक्रीटेड होती हैं? तो इसका आंसर हमारे पास है किडनी। तो आपने ये चीज याद रखनी है कि most drugs are excreted through kidney. Next question हमारे पास है the common refrigerant used in domestic refrigerator is. Common refrigerant जो है डोमेस्टिक जो रेफ्रिजरेटर है, फ्रिजेस हैं, उसके अंदर कौन सा यूज होता है? तो इसका आंसर हमारे पास है फ्रियॉन या अमोनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है द पैंक्रियास सिक्रेट्स। आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस दिए हुई हैं, तो इसका आंसर हमारे पास है insulin.
इधर एक ऑप्शन नहीं दी गई क्योंकि अगर वो ऑप्शन भी दी जाती तो फिर दोनों को सिलेक्ट करना पड़ता। तो आपने ये चीज़ याद रखनी कि पेंक्रियाज जो है वो दो तरह के हार्मोन्स को प्रोड्यूस करता है, एक है इंसुलिन और दूसरा है ग्लूकागॉन। ग्लूकागॉन जो है वो फर्दर जो है वो ग्लूकोज की प्रोडक्शन में हेल्प करती है। तो आपने याद रखना है कि पेंक्रियाज, जिसको उर्दू में हम लबलबा कहते हैं, वो इंसुलिन और ग्लूकागॉन दोनों प्रोड्यूस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, wood is the main raw material for the manufacture of. आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आपने बताना कि इसमें से लकड़ी जो है वो किसका मेन रॉ मटेरियल है, यानी कि उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए कौन सा मेन रॉ मटेरियल है। तो इसका आंसर हमारे पास है पेपर। तो पेपर के लिए वुड जो है वो मेन रॉ मटेरियल है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है the chemical name of laughing gas is. Laughing gas का केमिकल नेम जो है वो क्या है? तो इसका आंसर हमारे पास है नाइट्रस ऑक्साइड। तो आपने याद रखना है कि the chemical name of laughing gas is nitrous oxide. Next question हमारे पास है the sun is made up of 99.9% of, दो गैसेस से जो है वो सूरज बना हुआ है, तो इसका आंसर हमारे पास है हाइड्रोजन एंड हीलियम। तो आपने याद रखना है कि sun is made up of 99.9% of hydrogen and helium. Next question हमारे पास है Antares is of the largest known. Antares जो है वो क्लस्टर स्टार है, पल्सर स्टार है, व्हाइट ड्वार्फ स्टार है या रेड सुपर जाइंट स्टार है। तो इसका आंसर हमारे पास है रेड सुपर जाइंट स्टार। तो आपने याद रखना है कि Antares is red super giant star. Next question हमारे पास है particle clouds from where stars are formed are known as. Particle cloud जहां से सितारे बनते हैं उसको क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर हमारे पास है स्टेलर नर्सरीज। तो आपने ये चीज याद रखनी है, particle clouds from where the stars are formed are known as stellar nurseries. Next question हमारे पास है P S R J zero one zero eight one four three one is the closest known to earth. P S R J zero one zero eight one four three one ये क्या है? तो इसका आंसर हमारे पास है पल्सर। सो आपने ये चीज याद रखनी है कि P S R J zero one zero eight one four three one is the closest known pulsar to earth. Next question हमारे पास है when a star becomes a singularity and has zero volume and infinite density it is called. जब एक स्टार जो है वो सिंगुलरिटी और उसका जीरो वॉल्यूम हो जाता है लेकिन उसकी डेंसिटी जो है वो इनफाइनाइट कहते हैं खत्म होने वाली, जो कभी खत्म नहीं हो सकती चीज, इन्फिनिटी जिसकी कोई लिमिट नहीं होती, तो उसको हम क्या कहेंगे? तो उसको हम कहेंगे ब्लैक होल। तो आपने ये चीज याद रखनी है कि when a star becomes a singularity and has zero volume but infinite density then it is called a black hole. इसके बाद हमारे पास क्वेश्चन है in a typical H R diagram stars are graphed by these two characteristics. एक टिपिकल एच आर डायग्राम के अंदर स्टार जो है वो कौन से दो कैरेक्टरिस्टिक्स की तरफ जो है वो ग्राफ्ट होते हैं? तो इसका आंसर हमारे पास है टेम्परेचर एंड ल्यूमिनोसिटी। तो आपने याद रखना है कि in a typical H R diagram stars are graphed by temperature and luminosity characteristics. तो ये थी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट Everyday Science के क्वेश्चंस को डिस्कस किया। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल साबित होगी। वीडियो पसंद आई है तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली मजीद यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। वस्सलाम।